2.2 के निर्माता संकर ने 3.0 की स्क्रिप्ट क्यों फाइनल कर दी? क्या आज का रोबोट मंदिरों में पुजारी का काम करते हैं? मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गराथ के फिल्मी कलियारे में. अक्षे कुमार और रजनी कांथ स्टार 2.2 फैंस को काफी पसंद आई थी. फिल्म के आखरी सीन में फैंस को शंकर और रजनी कांथ ने एक तगड़ा सर्प्राइज दिया था. पर इंटरनेट की दुनिया में आप ये सर्प्राइज वाली बाते कब तक छिपा सकते हैं? तो रोबोट के 3.0 की. अब इसकी खासियत क्या हो? और ये क्या करेगा? ये तो 3.0 फिल्म रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा. लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि इसका नाम होगा कुट्टी. फिल्हाल तो दरसक कुट्टी के 3.0 के लुक से ही खुसरे. हाले में संकर ने 2. 2.0 के सिक्वल 3.0 के बारे में भी बात की थी. लेकिन उस दोरान उनकी बात को किसी ने इतना से रिसली नहीं लिया था. लेकिन अब उन्होंने फिल्म के आखरी सीन से ये साबित कर दिया है कि वो सिक्वल बनाने को लेकर सीरियस है. 2.0 भव एस्तर पर बनाए गई सिनेमा की सबसे बड़ी फिल्म थी. इस फिल्म का पजट 500 करोन से ज़ादा का था और एव विस की सबसे महेंगी फिल्मों के लिस्ट में नवे नमबर पर है. बॉक्स ओफिस पर इस फिल्म ने 800 करोन रुपए की कमाई की थी. जब भाई फि इसी किसी मंदिर में पूरुष पुजारियों के साथ महिलाएं भी पुजारी का काम करती जापान के कव्ए yhtतों में 400 साल कुराने बहुत मंदिर में एक रुबोट को पुजारी बनाया गया है. ये रुबोट बहुत धर्में लोग की रुची को जगाने के लिए इस्तमाल किया जाए मंदिर में रखा है रोबोट हाथ जोड़ का प्रातना भी करता है इस रोबोट का नाम एंड्राइट कैनन है जो मंदिर में लोगों को करुड़ा और दया की भावना रखने के लिए ग्यान की बातें बताता है साथ ही ये रोबोट मंदिर में अन-पुजारियों की मदद भी करता है वही रोबोट के बारे में मंदिर के एक पुजारी तेंसो गोटो का कहना है कि ये कभी भी नहीं मरेगा और समय के साथ साथ खुद बाखुद बिक्सित होता चला जाएगा और यही वज़ा इसे खास बनाता है दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आप हमें कमेंट करके बताएए कि 3.0 का बजट कितना होना चाहिए और ये फिल्म बाख्स ओफिस पर कितने करोन की कमाही कर सकती है क्या ये फिल्म 2000 करोनी फिल्म होगी